नमस्कार मित्रों, मैं हूं पंडित मनोज कुमार शास्त्री। आप देख रहे हैं Bhakti Vandana. अगर आपके जीवन में चल रहे अनेकों प्रकार के संकट, नहीं हो रहा है आपका भाग्य उदय, कर रहे हैं आप संघर्ष, तो करें इन नवरात्रों में श्री हनुमान जी की कृपा और उनकी सिद्धि। अब मैं आपको बताऊंगा कि हनुमान जी की सिद्धि कैसे प्राप्त की जा सकती है। मित्रों, हनुमान जी की सिद्धि तो वही प्राप्त कर सकता है जो ब्रह्मचारी हो। हनुमान जी की सिद्धि तो वही प्राप्त कर सकता है जो राम का भक्त हो। हनुमान जी की सिद्धि वही प्राप्त कर सकता है जिसके मन में गुरु का भाव हो। हनुमान जी की सिद्धि वही प्राप्त कर सकता है जिसे अपने मन पर काबू हो। हनुमान जी की सिद्धि वही प्राप्त कर सकता है जो आसन को जीत सकता हो। अगर आप जीत सकते हैं अपने आसन को, आप बैठ सकते हैं दो से ढाई घंटे, तो होगी आपके ऊपर निश्चित कृपा। लेकिन कुछ चीजों का संकेत मैं आपको जरूर देना चाहूंगा। हनुमान जी की साधना में सर्वप्रथम अगर हमारे मन में किसी प्रकार का दुर्व्यवहार आए तो उसे जरूर हटाएं। और मैं दावे के साथ कहता हूं, अगर आप करेंगे हनुमान चालीसा का सात बार पाठ सोते समय रात्रि काल में, तो निश्चित होगी हनुमान जी की कृपा आपके ऊपर। लेकिन हो करने होंगे कुछ विधि और विधान। जैसे रात्रि काल के समय अगर हम सोने से पूर्व नवरात्रों में स्नान करके और स्नान के जल में गंगा जल व हल्का सा दूध का प्रयोग, कच्चे दूध का प्रयोग करें। स्नान करने के बाद में लाल वस्त्रों का प्रयोग हमको करना चाहिए और लाल वस्त्र पहन करके हम बैठ जाएं। पंचमुखी हनुमान जी हमारे सामने स्थिर रूप में विराजमान हो। हनुमान जी की साधना उन्हीं की पूर्ण होती है जिनके घर में या जिनके मंदिर में बैठे हुए हनुमान जी होते हैं। आप लोगों ने देखा होगा, जो बैठे हुए हनुमान जी होते हैं उन्हीं की कृपा जरूर प्राप्त होती है। हनुमान जी के सामने बैठ करके एक धूप बत्ती जलाएं, हनुमान जी के सामने एक घी का दीपक जलाएं। अगर वह घी का दीपक पंचमुखी है तो कहना ही क्या, निश्चित आपको अटास अटाट सिद्धि प्राप्त होगी। अगर है आपका गंगा के निकट गांव, है आपका जमुना के निकट गांव, या आप है कहीं तीर्थ में, तो आपको जरूर करनी चाहिए यह साधना। साधना में विशेष जैसे मैंने आपको बताया था, तो ध्यान देने वाली वस्तु है। सबसे पहले भोजन की मात्रा आपको कम करनी पड़ेगी।
जब तक अन्न को आप नहीं त्यागोगे, हनुमान जी की साधना होनी निश्चित नहीं है। अपनी सामग्री को, भोजन की सामग्री को आपको कम करना होगा, तभी आपकी साधना पूरी हो सकती। जो भूख को जीत सकता है, जो मन को जीत सकता है, प्राप्त कर सकता है, वही देवी देवताओं को। इसीलिए मैं आपसे कहूंगा कि साधना में शुद्ध पवित्र भोजन का अवश्य ध्यान रखें मित्रों। तो आपको क्या करना चाहिए? हनुमान जी के सामने जोत जला करके दीप ज्योति परब्रह्म दीपो ज्योति जनार्दना दीपोर्तम्य पापम शांत दीप नमो नमस्ते, शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम सुख संपदाम शत्रु बुद्धि विनाशाय च दीप ज्योति नमो नमस्ते। दीपक जला दीजिए और दीपक जला करके हनुमान जी से अपने जीवन के लिए कामना कीजिए। आपके सामने अगर इस साधना में हनुमान जी की मूर्ति लाल स्वरूप में लाल पत्थर की है तो जल्दी साधना का फल प्राप्त होगा। इस साधना में फल ही तब प्राप्त होता है मित्रों, तब व्यक्ति के पास में लाल पत्थर की कम से कम मूर्ति होनी चाहिए। ज़्यादा बड़े आकार में मूर्ति ना हो, कम ढाई से तीन इंची की अगर मूर्ति हो तो भी काम आपका चल जाएगा। तो मैं ये कहना चाहता हूं मित्रों, हनुमान जी के सामने अपने जीवन के लिए प्रार्थना करें और प्रार्थना करते समय भगवान से जो आपकी इच्छा है मन की, उस इच्छा को दोहराइए और हनुमान चालीसा पाठ पढ़ना शुरू कीजिए। सात बार हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए हर नवरात्रि में प्रतिदिन। मैं गारंटी के साथ कहता हूं, आपके जीवन में कोई कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई समस्या है, आपके जीवन में कोई रोग से संबंधित समस्या है, आपके जीवन में आपके बहुत सारे शत्रु हैं, तो मैं कह सकता हूं कि संकट ते हनुमान छुड़ावे, मन क्रम वचन ध्यान जो लावे। भगवान के चरणों में आपकी प्रीति तो होगी ही, इसके साथ साथ में आपके संकटों का निवारण भी निश्चित ही होगा। तो मित्रों, हर समस्या का समाधान है अगर आप करना चाहें तो। मिलिए हमसे और सीखिए साधना और करिए साधना, पाइए उज्जवल भविष्य। तो व्यक्ति को बहुत सरल साधना से हनुमान जी को प्राप्त किया जा सकता है। हनुमान जी को प्रसन्न करने का सर्वप्रथम एक और तरीका भी है कि साधना को प्रारंभ करने से पहले अगर ग्यारह बार हम सीताराम मंत्र का जाप करें तो मैं कह सकता हूं कि हनुमान जी आकर के इस मुहूर्त में वह निवास करने लगते हैं और उस भक्त के घर में बैठ जाते हैं और भक्त के मन में जो इच्छा होती है तुरंत उसे पूरी भी कर देते हैं। तो पर नवरात्रि नौ दिन तक हनुमान चालीसा का सात बार आप पाठ करें, आपको आपके कार्यों में सफलता मिलेगी, आपकी सोची हुई मनोकामना पूर्ण होगी। यह बड़ा सरल उपाय भी है।
और नवरात्रों में मंदिर में एक बार जाकर के जब ये अनुष्ठान पूरा हो जाए, मात्र सात दिन ही तो पढ़ना है। ग्यारह लड्डू बूंदी के या मोतीचूर के हों, ग्यारह तुलसी के पत्ते के साथ, एक श्रीफल के साथ, पांच फलों के साथ जरूर चढ़ाइए। आपकी साधना का फल आपको निश्चित प्राप्त होगा। नमस्कार।